मैं अभी तक इसकी वजह से रुकी थी क्योंकि हम दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते थे बिल्कुल। ना मैं इसके बिना रह सकती, ना ये मेरे बिना रह सकती। और पता है चीजें सर से ऊपर हो गई बहुत ज्यादा।
कोई नहीं।
उन्होंने भी तो जन्म दिया है, ठीक है, उनके।
कि अंशु की वजह से मैं इतनी स्ट्रांग थी, आगे कुछ कर पा रही थी और उसके साथ हंस भी पा रही थी। तो मेन टारगेट था कि अंशु को दूर करो, ये तो ख़त्म, सपना अपने आप ही हो जाएगी।
फ्रेंड्स कहते हैं माँ बाप बच्चों के लिए सारी संपत्ति त्याग देते हैं और कुछ माँ बाप ऐसे भी होते हैं जो संपत्ति के लिए अपने बच्चों को त्याग देते हैं। जी हाँ दोस्तों, सपना के सास और ससुर के क्या कहने, जिसको हम अब तक इतने सीधे साधे भोले भाले समझते थे, आखिर में वो इतने गिरे हुए कैसे निकल गए। जी हाँ दोस्तों, या फिर सपना से ही कोई गलती हो गई। देख के तो नहीं लगता कि सपना से कोई गलती हो गई, क्योंकि सपना की किस्मत ने तो सपना के साथ ऑलरेडी मजाक कर दिया है। सपना के सास ससुर को क्या थोड़ी सी शर्म नहीं आई? अभी तक उनके बेटे नहीं है तो किसके लिए प्रॉपर्टी इकट्ठा कर रहे हैं? ये बात आज तक समझ में अभी तक नहीं आई। सपना की रिकॉर्डिंग से सब लोग बहुत ज़्यादा शौक हो गए कि सपना के सास ससुर आखिर प्रॉपर्टी बचा किसके लिए रहे हैं, आखिर उनके मन में चल क्या रहा है। लोग अपने बच्चों को, अपने पोता पोतियों के लिए प्रॉपर्टी रखते हैं कि मेरे बच्चों को देंगे उनके लिए। सपना की दोनों बेटियों को कुछ भी नहीं दे रहे हैं उनके दादा और दादी, जबकि पता है राजवीर और सूरज की आखिरी निशानी है ये। अब तक ये लगता था कि दादा और दादी बच्चों के बिना रह नहीं सकते, पोता पोती से इतना प्यार करते हैं। तो अचानक इनके हृदय परिवर्तन का क्या कारण है कि इन्होंने सपना को इस तरीके से बात कर रहे हैं कि तू चली जा, तेरा पैसा तुझे मिल जाएगा। इनको थोड़ा सा भी शर्म नहीं आया कि राजवीर चले गए हैं, इनके बीवी और बच्चों की जिम्मेदारी अब इन पे है। कहीं ना कहीं सपना के ऊपर भी अगर जिम्मेदारी है तो इनका भी कुछ फ़र्ज़ बनता है अपनी बहू और पोतियों को सहारा देना। क्या कर रहे हैं, इनको थोड़ी सी शर्म आना चाहिए। अभी तक ये पैसे गिन रहे हैं कि इतना लाख रुपए दे देना, उतना लाख रुपए दे देना, तो ये पैसे ये किन को देना चाहते हैं? कहीं ऐसा तो नहीं सपना की सास के जो मायके वाले हैं अब उनका सही वक्त आ चुका है पैसों को हड़पने का। उन्हीं के इशारे से सपना का जो सास का ब्रेन वॉश कर चुके हैं वो, और ये लोग सब कुछ बेच बाच के सारा प्रॉपर्टी सपना की जो सास है वो अपने भाई और भतीजे के नाम कर देगी।